नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Shorthand Team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से 430 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम लोग दो अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में 70 की स्पीड में, दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे। अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है या इसमें आए हुए महत्वपूर्ण शब्दों के आउटलाइंस को जानना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। ग्रुप से जुड़ने के लिए इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके ग्रुप से जुड़ सकते हैं। और अगर वहां से ज्वाइन करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो सीधे आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप को ओपन करें और वहां Shorthand Team को सर्च करके भी ग्रुप से जुड़ सकते हैं और पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो 70 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकेंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। कांग्रेस समेत अन्य विपक्षी दलों ने राष्ट्रपति के अभिभाषण के बहिष्कार की घोषणा कर यह साफ कर दिया कि वे रचनात्मक राजनीति का परिचय देने को तैयार नहीं। कांग्रेसी नेता गुलाम नबी आज़ाद की ओर से संसद के बजट सत्र के पहले दिन राष्ट्रपति की ओर से दिए जाने वाले अभिभाषण के बहिष्कार की घोषणा से यह भी स्पष्ट हो गया कि इस सत्र के दौरान विपक्ष सरकार को घेरने के नाम पर हंगामा करने की तैयारी कर रहा है। गुलाम नबी आज़ाद ने राष्ट्रपति के अभिभाषण के बहिष्कार की वजह कृषि कानूनों को बताया, लेकिन क्या ये वैसे ही कानून नहीं जैसे कांग्रेस ने खुद बनाने का वादा अपने चुनावी घोषणा पत्र में किया था? कम से कम कांग्रेस को तो इन कानूनों के विरोध का कोई नैतिक अधिकार नहीं। यही बात उन अन्य विपक्षी दलों पर भी लागू होती है जो समय समय पर यह मांग करते रहें कि किसानों को अपनी उपज कहीं पर भी बेचने की सुविधा मिलनी चाहिए। नए कृषि कानूनों के जरिए यही किया गया है। क्या विपक्ष को इस पर आपत्ति है कि जो काम उन्हें करना चाहिए था वह मोदी सरकार ने किया, या फिर वह यह चाहता है कि देश का किसान पहले की तरह बिचौलियों और आढ़तियों के शिकंजे में फंसा रहे। ध्यान रहे कि कथित किसान आंदोलन इन्हीं बिचौलियों और आढ़तियों के हितों की ही पैरवी कर रहा है, न कि आम किसानों की। यही कारण है कि आम किसान इस आंदोलन से दूर रहें। चूँकि यह आम किसानों का आंदोलन नहीं, इसी कारण उसमें अराजक तत्व घुस गए और उन्होंने दिल्ली में भीषण उत्पात किया। इससे भी विपक्ष के नकारात्मक रवैये का परिचय मिलता है कि उसे दिल्ली की हिंसा में सरकार की साजिश दिख रही है। ऐसा तब दिख रहा है जब उपद्रवियों के हमले में करीब 400 पुलिसकर्मी घायल हो गए। इसकी अनदेखी नहीं की जानी चाहिए कि कांग्रेसी नेताओं की ओर से किस तरह किसान संगठनों को उकसाने और गुमराह करने का काम हर संभव तरीके से किया गया। कुछ ने तो हद ही पार कर दी।
चूँकि विपक्ष ने अपने इरादे साफ कर दिए हैं, इसलिए संसद सत्र के पहले आयोजित होने वाली सर्वदलीय बैठकों का कोई मतलब नहीं रह जाता। वैसे भी अब इस तरह की बैठकें दिखावा ही अधिक होती हैं। इनके जरिए जो संदेश दिया जाता है वह संसद सत्र शुरू होते ही निरर्थक साबित हो जाता है। ऐसा ही विधानसभाओं के सत्रों के दौरान होता है। इस सबसे यदि कुछ स्पष्ट होता है तो यही कि संसदीय कार्यवाही के संचालन के तरीकों में व्यापक बदलाव की जरूरत है। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। कांग्रेस समेत अन्य विपक्षी दलों ने राष्ट्रपति के अभिभाषण के बहिष्कार की घोषणा कर यह साफ कर दिया कि वे रचनात्मक राजनीति का परिचय देने को तैयार नहीं। कांग्रेसी नेता गुलाम नबी आज़ाद की ओर से संसद के बजट सत्र के पहले दिन राष्ट्रपति की ओर से दिए जाने वाले अभिभाषण के बहिष्कार की घोषणा से यह भी स्पष्ट हो गया कि इस सत्र के दौरान विपक्ष सरकार को घेरने के नाम पर हंगामा करने की तैयारी कर रहा है। गुलाम नबी आज़ाद ने राष्ट्रपति के अभिभाषण के बहिष्कार की वजह कृषि कानूनों को बताया, लेकिन क्या ये वैसे ही कानून नहीं जैसे कांग्रेस ने खुद बनाने का वादा अपने चुनावी घोषणा पत्र में किया था?
कम से कम कांग्रेस को तो इन कानूनों के विरोध का कोई नैतिक अधिकार नहीं। यही बात उन अन्य विपक्षी दलों पर भी लागू होती है जो समय समय पर यह मांग करते रहें कि किसानों को अपनी उपज कहीं पर भी बेचने की सुविधा मिलनी चाहिए। नए कृषि कानूनों के जरिए यही किया गया है। क्या विपक्ष को इस पर आपत्ति है कि जो काम उन्हें करना चाहिए था वह मोदी सरकार ने किया, या फिर वह यह चाहता है कि देश का किसान पहले की तरह बिचौलियों और आढ़तियों के शिकंजे में फंसा रहे। ध्यान रहे कि कथित किसान आंदोलन इन्हीं बिचौलियों और आढ़तियों के हितों की ही पैरवी कर रहा है, न कि आम किसानों की। यही कारण है कि आम किसान इस आंदोलन से दूर रहें। चूँकि यह आम किसानों का आंदोलन नहीं, इसी कारण उसमें अराजक तत्व घुस गए और उन्होंने दिल्ली में भीषण उत्पात किया। इससे भी विपक्ष के नकारात्मक रवैये का परिचय मिलता है कि उसे दिल्ली की हिंसा में सरकार की साजिश दिख रही है। ऐसा तब दिख रहा है जब उपद्रवियों के हमले में करीब 400 पुलिसकर्मी घायल हो गए। इसकी अनदेखी नहीं की जानी चाहिए कि कांग्रेसी नेताओं की ओर से किस तरह किसान संगठनों को उकसाने और गुमराह करने का काम हर संभव तरीके से किया गया। कुछ ने तो हद ही पार कर दी। चूँकि विपक्ष ने अपने इरादे साफ कर दिए हैं, इसलिए संसद सत्र के पहले आयोजित होने वाली सर्वदलीय बैठकों का कोई मतलब नहीं रह जाता। वैसे भी अब इस तरह की बैठकें दिखावा ही अधिक होती हैं। इनके जरिए जो संदेश दिया जाता है वह संसद सत्र शुरू होते ही निरर्थक साबित हो जाता है। ऐसा ही विधानसभाओं के सत्रों के दौरान होता है। इस सबसे यदि कुछ स्पष्ट होता है तो यही कि संसदीय कार्यवाही के संचालन के तरीकों में व्यापक बदलाव की ज़रूरत है। स्टॉप। तो दोस्तों, इस तरह से आज का वीडियो हम लोगों का कंप्लीट हुआ। मेरा प्रयास अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जस्ट बगल में आपको बेल आइकन मिलेगा, उसे भी प्रेस कर दे ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज आपको समय समय पर मिलते रहें और आप घर बैठे संकेत लिपि को सीख सकें। धन्यवाद।